सिरोटिक लिवर्स होते हैं वो हमें एलिमेंट शो करेंगे, दोनों उनमें प्रोग्रेशन भी होगी, रिग्रेशन भी, और यानी बैलेंस होगा बिटवीन the dictated, जो इसमें जो बैलेंस है वो डिक्टेट होगा by the severity and persistence of the underlying disease, यानी उस हिसाब से डिपेंड करता है कि प्रोग्रेशन ज़्यादा हो रही है या रिग्रेशन, ठीक है, जितनी सीवियरिटी की डिजीज़ होगी और जितना वो परसिस्ट करेगी। अब इसके क्लिनिकल फीचर देखिए क्रॉनिक लिवर डिजीज़ के, जिसमें सिरोसिस हो रही है, तकरीबन फोर्टी परसेंट जो इंडिविजुअल्स होते हैं जिनको सिरोसिस होती है वो एसिम्टोमेटिक ही होते हैं जब तक कि उनकी एडवांस स्टेज ना आ जाए डिजीज़ की। तो इवन लेट स्टेजेस में ये प्रेजेंट करेंगे नॉन स्पेसिफिक क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के साथ, जैसे उनको एनोरेक्सिया होगा, वेट लॉस होगा, वीकनेस होगी, और इवेंचुअली उनके साइंस और सिम्टम जो है लीवर फेलियर के होंगे, जो कि हमने पहले ऊपर ही डिस्कस कर लिए हैं। जॉन्डिस, इंसेफेलोपैथी और कोएगुलोपैथी भी हो सकती है क्रॉनिक लिवर डिजीज़ की वजह से, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह अक्यूट लिवर फेलियर में हो रहा था। लेकिन हाउएवर इसमें हमें कुछ सिग्निफिकेंट एडिशनल फीचर्स भी मिलते हैं सिरोसिस में, जैसे सबसे पहले है कि क्रॉनिक जो सिवियर किस्म की क्रॉनिक जॉन्डिस जो है वो प्रूराइटिस करवा सकती है, यानी इचिंग हो सकती है पेशेंट को। उसकी इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा होगी कि पेशेंट जो है अपनी स्किन को रॉ स्क्रैच कर लेंगे और उनको बार बार repeated bout of potentially life threatening infection हो सकता है उस स्क्रैचिंग की वजह से। अब कुछ पेशेंट्स में जो है सीवियर किस्म की ये प्रूराइटिस जो है प्राइमरी इंडिकेशन होती है कि इनको लिवर ट्रांसप्लांटेशन की ज़रूरत है। प्रूराइटिस जो है ज़्यादातर ओल्डर जो बाकी जो डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे कि कोलेस्टेसिस, इनमें भी प्रूराइटिस होती है, तो ये सजेस्ट करता है कि कैसे प्रूराइटिस लिंक्ड है to the buildup of the bile salts in the body. Bile salts जो है वो एक्यूमुलेट हो रहे हैं बॉडी में, इस वजह से ये प्रूराइटिस हो रहा है। लेकिन अब इसकी प्रिसाइज पैथोजेनेसिस नहीं है कि ये किस तरह से डेवलप हो रहा है प्रूराइटिस इसकी वजह से। दूसरा सिरोसिस वाले जो पेशेंट होते हैं उनको पोर्टल हाइपरटेंशन जो है मोर फ्रीक्वेंट मैनिफेस्टेशन है और ये ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है in the chronic liver failure than in the acute liver failure. तो इस फिगर में देखें 16.7 में यहाँ पे मेजर क्लिनिकल कॉन्सिक्वेंसेस दिखाए गए हैं पोर्टल हाइपरटेंशन के in the setting of cirrhosis जो मेल में दिखाया गया, ठीक है। फीमेल्स में ओलिगोमेनोरिया, एमेनोरिया और स्टेरिलिटी जो है ये फ्रीक्वेंट रिजल्ट होते हैं हाइपोगोनाडिज्म के। तो इसमें देखें इसको हेपेटिक इंसेफेलोपैथी हो जाएगी सिरोसिस की वजह से, हेपेटिक लिम्फ जो है पेरिटोनियम में आ रहा है जो एसाइटीज़ करवा रहा है। इसके अलावा इसकी जो पेरी अम्बिलिकल कैपुट मेडुसे मिलेगा हमें, पोर्टल वेन जो है ये नज़र आ रही है, स्प्लेनिक वेन इनलार्ज हो जाएंगी, स्प्लीनोमेगैली होगी, ईसोफेजल वेराइसिस हो जाएंगी, स्किन स्पाइडर एंजियोमेटा डेवलप हो गए स्किन पे, मेल न्यूट्रिशन है, हेपेटिक इंसेफेलोपैथी और हेमरॉइड्स डेवलप हो गए हैं, इसके साथ साथ टेस्टिकुलर एट्रोफी। तो फीमेल्स में हमने कहा कि ओलिगोमेनोरिया, एमेनोरिया और स्टेरिलिटी होंगे हाइपोगोनाडिज्म की वजह से। पोर्टोसिस्टेमिक शंट जो हमने फिगर में भी देखी ये डेवलप कर जाएंगे जब ब्लड फ्लो रिवर्स हो जाए from the portal to the systemic circulation, ठीक है, तो ये सिस्टेमिक शंट बन जाएंगे। अब इस तरह के शंट प्रिंसिपली प्रोड्यूस होते हैं जब कोलेटरल वेसल्स की डायलेशन हो जाती है। तो मोस्ट नोटेबली जो वीनस बाईपास डेवलप करेंगे जब सिस्टेमिक और पोर्टल सर्कुलेशन अपना कॉमन कैपिलरी बेड शेयर करें करती हैं, तो उसमें मोस्ट जो कॉमन इंपॉर्टेंट है वो है हमारी ईसोफेजो गैस्ट्रिक वेराइसिस जो forty percent of the individuals में अपीयर करती हैं एडवांस स्टेज लिवर डिजीज़ में। अब ये इस तरह की क्योंकि मैसिव फ्रीक्वेंटली फैटल हेमेटमेसिस करवा देंगी पार्टिकुलरली जब बहुत ज़्यादा कंपाउंडिंग कोगुलोपैथी हो। पोर्टल हाइपरटेंशन जो है ज़्यादातर होगी और ये आगे जाके कंजेस्टिव स्प्लीनोमेगैली करवा सकती है। ठीक है, उसमें पोर्टल वेन में प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा तो स्प्लीन इनलार्ज कर जाएगी, जो कि फिर प्लेटलेट के काउंट को भी कम कर सकती है, क्योंकि ये पोर्टल, ये जो स्प्लीन इनलार्ज हुई है ना, ये आ, हमारे इसके अंदर जो है रेड पल्प एक्सपेंड कर गया है और वो सीक्वेस्ट्रेशन करवा देगा हमारे प्लेटलेट्स की, और मतलब रेड पल्प उसका बड़ा ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगा। इसके अलावा हमें मिलता है सिरोसिस वाले पेशेंट में हाइपर ईस्ट्रोजनीमिया, क्योंकि ईस्ट्रोजन का मेटाबॉलिज्म इम्पेयर हो गया है मेल पेशेंट्स में भी जिनको क्रॉनिक लिवर फेलियर हुआ है, तो इससे उनको पामर एरिथमा हो सकता है, यानी उनकी पामर एरिथमा से जो है लोकल वेजोडाइलेशन रिफ्लेक्ट होती है। इसके अलावा फिगर में हमने देखा स्पाइडर एंजियोमाज स्किन पे बन जाएंगे। इस तरह के मेल जो है हाइपर ईस्ट्रोजनेमिया के वाले, इनको हाइपोगोनेडिज्म भी हो सकता है या गायनेकोमेस्टिया। हाइपोगोनेडिज्म हमने कहा वुमेन में होगा तो ये डिसरप्शन करवा देगा हाइपोथैलेमिक पिट्यूटरी एक्सिस फंक्शनिंग की। इसके अलावा है मोस्ट जो क्रॉनिक लिवर डिजीज़ है ये प्रीडिस्पोज कर देती हैं to the development of hepatocellular carcinoma, जो कि हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब जो कोर्स और सिवियरिटी है क्रॉनिक लिवर डिजीज़ की विद सिरोसिस, ये वेरी करेगा from patient to patient. Even instances हैं जहाँ पे सिरोसिस जो है ये रिग्रेस कर जाता है डिजीज़ की रिमिशन या क्योर के बाद। पोर्टल हाइपरटेंशन जो है ये परसिस्ट करेगा due to the presence of irreversible shunt, ठीक है, क्योंकि शंट बन गए हैं जो कि इरिवर्सिबल होते हैं, ये तो रहेंगे, इस वजह से पोर्टल हाइपरटेंशन रह सकती है, लेकिन सिरोसिस जो है वो पेशेंट्स में रिग्रेस कर सकती है। अब जो इस तरह के लिवर सिरोसिस वाले पेशेंट्स में कॉज ऑफ डेथ क्या होता है कि उनका लिवर फेलियर हो जाता है, जैसा कि एक्यूट लिवर डिजीज़ में, इस वजह से, और दूसरा हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा की वजह से डेथ होती है। क्लिनिकल और लेबोरेटरी फाइंडिंग्स जो है वो मेन क्राइटेरिया होती हैं ताकि हम प्रोग्नोसिस को गॉच करें और डिजीज़ की प्रोग्रेशन को। कुछ सेंटर्स में पोर्टल वीनस वेज प्रेशर जो है ये हम मेजर करते हैं ताकि हम डिग्री ऑफ वास्कुलर ऑब्स्ट्रक्शन को असेस करें। लिवर बायोप्सी से हमें जो है फाइंडिंग्स मिलेंगी जो कि को रिलेट करेंगे with the presence and severity of the portal hypertension. For example specimen जिनमें हमें थिन फाइब्रस सेप्टा मिले और large island of regenerated parenchyma, ये अनलाइकली हैं to be associated with portal hypertension. जबकि अगर हमें ब्रॉड बैंड मिलते हैं फाइब्रोसिस के और पैरेन्काइमा भी लॉस हो गया है, पोर्टेंट ये पोर्टेंट करेगा to the development of portal hypertension and end stage liver disease. Third जो टाइप है लिवर फेलियर की वो डिस्कस करते हैं, which is acute on chronic liver failure. अब कुछ जो इंडिविजुअल्स होते हैं जिनको कुछ सालों की stable well compensated chronic disease के बाद जो है अचानक से साइंस डेवलप होना शुरू हो जाते हैं अक्यूट लिवर फेलियर के। अब इस तरह के जो पेशेंट होते हैं ये ज़्यादातर इस्टेब्लिश करते हैं सिरोसिस, उसके साथ साथ उनको एक्सटेंसिव वास्कुलर शंटिंग हुई होती है या फिर large volume of functioning liver parenchyma जो है वो बॉर्डर लाइन वास्कुलर सप्लाई के साथ होता है। तो दोनों जो है लीव कर देंगे लिवर को vulnerable to superimpose potentially lethal insults. Short term mortality जो है पेशेंट्स की इस तरह की liver फेलियर में वो तकरीबन फिफ्टी परसेंट होती है। अब हेपेटिक इंसल्ट्स जो कि सडन डीकम्पनसेशन करवा रही हैं इस पेशेंट की क्रोनिक लिवर डिजीज़ वाले की, उसमें है कि कौन सी हेपेटिक इंसल्ट है, हेपेटाइटिस डी का सुपर इन्फेक्शन हो जाए हेपेटाइटिस बी के ऊपर, क्रोनिक हेपेटाइटिस बी के ऊपर, ठीक है। इसके साथ साथ अगर इमरजेंस हो जाए रेजिस्टेंस की to the medical therapy in those with the viral hepatitis, ठीक है, मेडिकल मेडिकेशन वगैरह से रेजिस्टेंट हो गया है। डेवलपमेंट हो जाए असेंडिंग बैक्टीरियल कोलेंजाइटिस की in the patient with primary sclerosing cholangitis, या फिर उनके जो liver parenchyma है वो रिप्लेस हो जाए बाय प्राइमरी या मेटास्टेटिक कार्सिनोमा के साथ। तो इसके अलावा जो बाकी इंस्टेंसेस होते हैं वो कॉज हो सकते हैं कोई सिस्टेमिक डिसऑर्डर की वजह से हो सकता है, जैसे सेप्सिस की वजह से, अक्यूट कार्डियक फेलियर या सुपर इम्पोज्ड टॉक्सिक इंजरी जो कि वेल कंपनसेटेड सिरोटिक पेशेंट को liver फेलियर में ले जा सकती है, ठीक है। ये सारी कॉम्प्लिकेशन that's it. हमने समरी देख लिया, हमने liver फेलियर डिस्कस किया कि ये अक्यूट इंजरी या क्रोनिक इंजरी की वजह से हो सकता है, या अक्यूट इंसल्ट जब सुपर इम्पोज हो जाए otherwise well compensated chronic liver disease के ऊपर। तो हमने निमोनिक देख लिया इसका अक्यूट liver फेलियर का। ए से acetaminophen, hepatitis A, autoimmune hepatitis, ठीक है, ये इसके कॉजेज़ हैं। बी से हेपेटाइटिस बी की वजह से, सी से हेपेटाइटिस सी या क्रिप्टोजेनिक वायरस की वजह से, सॉरी क्रिप्टोजेनिकली या हेपेटाइटिस सी वायरस की वजह से। इसके अलावा डी से जो है हेपेटाइटिस डी या ड्रग्स या टॉक्सिन से भी हो सकता है acute liver failure. E for hepatitis E, esoteric causes जैसे Wilson disease, Budd Chiari syndrome. F से याद रखिएगा फैटी चेंज आ जाए अगर माइक्रोवेजिकुलर टाइप में, ठीक है, माइक्रोवेजिकुलर टाइप का फैटी चेंज आ जाए जैसे कि फैटी liver प्रेगनेंसी में या वेलप्रोएट या टेट्रासाइक्लिन या री सिंड्रोम में। अब जो पोटेंशियली फैटल सीक्वल है liver फेलियर का, उसमें कोएगुलोपैथी आ जाता है, encephalopathy, portal hypertension, ascites, hepatorenal syndrome और पोर्टोपल्मोनरी हाइपरटेंशन, ठीक है, ये फैटल सीक्वल है। अब स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का दूसरा टॉपिक जो कि है इन्फेक्शियस डिसऑर्डर्स। इसमें हम वायरल हेपेटाइटिस, बैक्टीरियल, पैरासाइटिक और हेलमिंथिक इन्फेक्शंस कवर करेंगे। तो सबसे पहले इन्फेक्शियस डिसऑर्डर में है वायरल हेपेटाइटिस। टर्मिनोलॉजी जो है अक्यूट और क्रोनिक वायरल हेपेटाइटिस के लिए ये कंफ्यूजिंग हो सकती है क्योंकि हम सेम ही वर्ड हेपेटाइटिस यूज़ करते हैं डिफरेंट एंटिटीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए। तो केयरफुल अटेंशन देनी होगी कंटेक्स्ट को ताकि हम क्लेरिफाई करें इनका मीनिंग और किसी भी सिचुएशन में। सबसे पहले हेपेटाइटिस जो नेम है ये हमने अप्लाई किया है वायरसेस को, जैसे कि hepatitis A, B, C, D और ई वायरस जो कि हेपेटोट्रॉफिक होते हैं। That is कि यानी कि इस इनकी बहुत ज़्यादा एफिनिटी होती है liver के लिए।
सेकेंडली हेपेटाइटिस जो है ये हम अप्लाई करते हैं for the pattern of acute and chronic hepatic injuries. ठीक है, इंजरीज अक्यूट हैं या क्रोनिक है उस हिसाब से, जो कि प्रोड्यूस ना कि सिर्फ हेपेटोट्रॉफिक वायरस की वजह से होती है, लेकिन ऑल्सो ये डैमेज जो है बाकी वायरसेस से भी होता है, जैसे Epstein Barr virus, cytomegalovirus, yellow fever, as well as कुछ ऑटो इम्यून रिएक्शंस की वजह से, ड्रग्स की वजह से और टॉक्सिन्स की वजह से। अब इस सेक्शन में हम फोकस करेंगे मेन फीचर हेपेटोट्रॉफिक वायरसेस के, जो कि इस टेबल 16.2 में समराइज्ड है, और फिर हम डिस्कस करेंगे क्लिनिकोपैथोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक अक्यूट और क्रोनिक वायरल हेपेटाइटिस की। तो ये टेबल देखिए, इसमें हेपेटाइटिस वायरसेस सारे गिवन हैं। सबसे पहले जीनोम की बात करें तो वायरल जीनोम सब में याद रखिएगा, सारी A B C D E सारी हेपेटाइटिस में सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है, ठीक है, सिवाय हेपेटाइटिस बी वायरस में जिसमें डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मौजूद होगा, ठीक है, पार्शियली डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। और डी में भी सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए ही है, बस सर्कुलर डिफेक्टिव है, सर्कुलर एंड डिफेक्टिव। अब वायरल फैमिली सबकी अलग है। हेपेटाइटिस ए वायरस की फैमिली है हेपेटो वायरस, जो कि पिकोरना से रिलेटेड है, पिकोरना वायरस। बी वाला जो है हेपेडना वायरस, सी वाला फ्लेवी वायरस, डी जो है वो सब वायरल पार्टिकल होता है डेल्टा वायरिडे फैमिली का, और हेपेटाइटिस ई जो है ये कैल्सी वायरस फैमिली से बिलोंग करता है। सबका रूट ऑफ ट्रांसमिशन डिफरेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, ए और जो ई हैं ये फीकल ओरल रूट के थ्रू ट्रांसमिट होते हैं, ठीक है, कंटेमिनेटेड फूड या वाटर के थ्रू। बाकी बी और सी और डी ये तीनों पारेंटरली ही होंगी। बी में देखिए सेक्सुअल कॉन्टैक्ट या पेरीनेटली ही ट्रांसमिट होगा। सी वाला भी इंट्रानेजल कोकेन यूज़ की वजह से ये इसका रिस्क फैक्टर होता है। अब इंक्यूबेशन पीरियड भी सबका डिफरेंट है। हेपेटाइटिस ए दो से छः हफ्तों तक का इंक्यूबेशन पीरियड है, बी वाले का दो से छब्बीस वीक, सी का दो चार से छब्बीस हफ्ते, और डी का सेम है जिस तरह बी का, यानी दो से छब्बीस हफ्ते, और हेपेटाइटिस ई का चार से पाँच हफ्तों जितना इंक्यूबेशन पीरियड है। अब इनमें सारों में जो फ्रीक्वेंसी है क्रोनिक लिवर डिजीज़ की, हेपेटाइटिस ए में कभी भी नहीं होती, बी में five to ten percent chances हैं, सी जो है more than eighty percent chances हैं कि सी जो वाला है वो क्रोनिक लिवर डिजीज़ करवाए। डी में टेन परसेंट है अगर को इन्फेक्शन हो, ninety to hundred percent chance है अगर सुपर इन्फेक्शन हो जाए। और ई वाला जो है इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होस्ट में सिर्फ जो है क्रोनिक लिवर डिजीज़ करवाएगा। लास्ट में डायग्नोसिस है, तो हेपेटाइटिस ए को हम सीरम आईजीएम एंटीबॉडीज़ डिटेक्ट करके डायग्नोज करेंगे। बी वाले को हम हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन्स या फिर antibodies to the hepatitis B core antigen, उसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज़ होंगी उनके थ्रू, या हम हेपेटाइटिस बी वायरस के डीएनए को पीसीआर करके भी हेपेटाइटिस बी को डायग्नोज कर सकते हैं। अब हेपेटाइटिस सी की बात करें तो इसके लिए हम एलिसा करते हैं एंटीबॉडी डिटेक्शन के लिए, या हेपेटाइटिस सी वायरस के आरएनए को पीसीआर करेंगे। डी की डायग्नोसिस जो है वो आईजीएम पे डिपेंड करती है और आईजीजी एंटीबॉडीज़ पे। डी वायरस का जो आरएनए है वो हमें सीरम में मिलेगा, या इसके जो एंटीजन्स हैं वो हमें लिवर बायोप्सी में मिलेंगे। जो हेपेटाइटिस ई है ये हम सीरम में I G M I G G देख के डिटेक्ट करेंगे और पी सी आर करेंगे इसके भी आर एन ए के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले जो है हम डिस्कस करते हैं डिटेल में hepatitis A virus H A V. H A V ज़्यादातर सेल्फ लिमिटेड इन्फेक्शन है, लेकिन ये क्रोनिक हेपेटाइटिस कभी भी नहीं करवाएगा और ये रेयरली तकरीबन ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट केसेस में फल्मिनेंट हेपेटाइटिस प्रोड्यूस करेगा। एच ए वी का इंक्यूबेशन पीरियड हमने देखा तीन से छः हफ्ते, तो ये टिपिकली क्लियर हो जाता है हमारे होस्ट के इम्यून रिस्पॉन्स की वजह से, तो कैरियर स्टेट इसमें नहीं होगी। ठीक है, अब इसका इन्फेक्शन थ्रू आउट the world होता है, इंडेमिक है कुछ कंट्रीज़ में जहाँ पे हाइजीन पुअर है और सैनिटेशन भी। तो अक्यूट जो एच ए वी है ये टेंड करता है टू कॉज फेब्राइल इलनेस, जिसमें पेशेंट को जॉन्डिस और नॉन स्पेसिफिक सिम्टम होंगे जैसे fatigue, loss of appetite. Overall जो एच ए वी है ये तकरीबन twenty five percent of clinically evident acute hepatitis करवाता है वर्ल्ड वाइड। ये एक स्मॉल सा non enveloped non enveloped positive strand R N A picorna virus है जो कि हेपेटोवायरस जीनस को ऑक्यूपाई करता है। अल्ट्रा स्ट्रक्चरली ये आइकोसाहेड्रल कैप्सिड होता है इसका 27 नैनोमीटर डायमीटर। इसके जो रिसेप्टर होते हैं एच ए वी के, H A V C R one जो कि मेम्ब्रेन ग्लाइकोप्रोटीन है, ये भी सर्व करता है as a receptor for Ebola virus. ठीक है, इबोला भी इसी रिसेप्टर पर अटैच होगा। अभी हेपेटाइटिस ए वायरस स्प्रेड कैसे होता है? जब हम कंटेमिनेटेड वाटर पी लेते हैं या फूड खा लेते हैं और फिर ये शेड होगा स्टूल के अंदर दो से तीन हफ्तों तक before and one week after the onset of jaundice. ठीक है, जॉन्डिस अपीयर हुई उसके एक हफ्ते बाद और उससे उसके दो से तीन हफ्ते पहले भी स्टूल में ये वायरस शेड होगा। तो थस जो क्लोज पर्सनल कॉन्टैक्ट होता है किसी भी इन्फेक्टेड इंडिविजुअल के साथ या फीकल ओरल कंटेमिनेशन, यही इसके मोस्ट केसेस होते हैं। और आउटब्रेक इसी तरह के इंस्टीट्यूशनल सेटिंग में होती है जैसे स्कूल्स में, नर्सरीज़ में। ठीक है, तरह की स्कूल और नर्सरीज़ वाली साइट्स पे इनके आउटब्रेक ज़्यादा होते हैं, as well as water borne epidemics वाली प्लेसेस जहाँ पे पीपल जो है वो ओवर क्राउडेड कंडीशंस में रहते हैं और अनसैनिटरी कंडीशंस में। तो एच ए वी जो है ये हम सीरम में भी डिटेक्ट कर सकते हैं और इन्फेक्टेड इंडिविजुअल्स के सलाइवा में। अब जो डेवलप्ड डेवलप्ड कंट्रीज़ होती हैं वहाँ पे स्पोरेडिक इन्फेक्शन जो है ये कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है जब रॉ या फिर स्टीम्ड शेलफिश खाई जाए जो कि कंसनट्रेटेड हो वायरस में, और ये वायरस जो है वो seaweed contaminated with human sewage की वजह से इस शेलफिश में आ गया है। ठीक है, कंसनट्रेट हो गया है। इन्फेक्टेड जो वर्कर्स होते हैं फूड इंडस्ट्री में, ये भी अनदर सोर्स होते हैं आउटब्रेक के। अब एच I V जो है ये इटसेल्फ इतना साइटोपैथिक नहीं होता। जो सेलुलर हमारा इम्यून रिस्पॉन्स होता है पार्टिकुलरली जो cytotoxic C D eight T cells को इन्वॉल्व करता है, ये इसमें प्ले करता है key role in the H A V mediated hepatocellular injury. अब क्योंकि एच ए वी वायरीमिया जो है ये ट्रांजिएंट है, ब्लड बोर्न जो ट्रांसमिशन है इसमें रेयरली होगी, तो इसीलिए जो डोनेटेड ब्लड होते हैं वो स्पेसिफिकली हम इस वायरस के लिए स्क्रीन नहीं करते। I G M antibody against the H A V ये ब्लड में अपीयर होगी at the onset of the symptoms. ठीक है, तब आई जी एम अपीयर होगी और ये रिलायबल मार्कर होता है अक्यूट इन्फेक्शन का। 16.8 में देखें यहाँ पे टेम्पोरल चेंजेस गिवन है सीरोलॉजिक मार्कर्स के in the acute hepatitis A infection.
यहाँ पे इंक्यूबेशन पीरियड है, ठीक है, टू टू सिक्स वीक्स का। Then acute disease है जिसमें जॉन्डिस और सिम्टम्स अपीयर होंगे टू टू ट्वेल्व वीक्स के दरमियान। और ये कन्वेलेसेंस एंड रिकवरी पीरियड है मंथ्स जितना। तो फीकल एच हमें इंक्यूबेशन और अक्यूट डिजीज़ से पहले फीकल एच अपीयर होगा। Total anti H A V antibody जो है वो कन्वेलेसेंस पीरियड में कांस्टेंट हो जाएगी और राइज करना शुरू होगी इंक्यूबेशन के बाद जब अक्यूट डिजीज़ होगी, साइंस एंड सिम्टम अपीयर होंगे, ठीक है। और आईजीएम मैंने आपको बताया कि जब अक्यूट डिजीज़ होगी तब इसका ऑनसेट होगा, ये पीक करेगी और उसके बाद महीनों के बाद ये फॉल कर जाएगी। फीकल शेडिंग वायरस की जो है वो आईजीएम के टाइटर को जैसे ही मतलब आईजीएम का टाइटर राइज करेगा तो फीकल शेडिंग जो है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। जिस तरह यहाँ पे शोन है फीकल शेडिंग, जैसे ये आईजीएम का टाइटर बढ़ा तो ये रिग्रेस कर गई, कम हो गई। तो आईजीएम का जो रिस्पॉन्स होता है ना ये यूजुअली डिक्लाइन करेगा महीनों के बाद, followed by the appearance of IgG, ठीक है। जब आईजीएम डिक्लाइन करेगा तो आईजीजी बढ़ जाएगी, IgG antibody, IgG anti HAV जो कि सालों तक फिर परसिस्ट करेगी और कन्फर करेगी लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी। हाउएवर इसमें कोई भी रूटीनली अवेलेबल टेस्ट नहीं होते आईजीजी एंटी एचएवी के, ठीक है। आईजीजी एंटी एचएवी की जो प्रेजेंस है ये हम इन्फर करते हैं from the difference between the total and IgM IgM anti HAV, ठीक है। इनका डिफरेंस निकाल के हम उसको कैलकुलेट करते हैं। एच ए वी यानी हेपेटाइटिस ए वायरस की जो वैक्सीन है ये 1992 से अवेलेबल है और ये इफेक्टिव है इन प्रिवेंटिंग द इन्फेक्शन. अब आता है नेक्स्ट वायरस जो है hepatitis B virus. Hepatitis B virus का जो आउटकम है ये वेरी करेगा widely from number one acute hepatitis हो सकती है जिसमें फिर रिकवरी भी हो जाएगी और वायरस की क्लियरेंस भी। दूसरा या फिर ये नॉन प्रोग्रेसिव क्रोनिक हेपेटाइटिस करवा सकता है। नंबर थ्री ये प्रोग्रेसिव क्रोनिक डिजीज़ करवा देगा जो कि सिरोसिस में एंड करेगी। एंड नंबर फोर ये फुलमिनेंट हेपेटाइटिस करवा देगा जिसमें मैसिव लिवर नेक्रोसिस हो जाएगी। And lastly asymptomatic healthy carrier state हो सकती है, ठीक है। तो हेपेटाइटिस बी वायरस जो इंड्यूस्ड क्रोनिक लिवर डिजीज़ है ये भी इंपॉर्टेंट प्रीकर्सर होता है for the development of hepatocellular carcinoma. Approximate जो फ्रीक्वेंसी होती है वेरियस क्लिनिकल आउटकम की हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन की वो 16.9 में फिगर में डिपिक्टेड है। इसमें देखिए पोटेंशियल आउटकम है हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन का एडल्ट्स के अंदर with their approximate frequency in the US. Spontaneous hepatitis B surface antigen clearance occur during the chronic chronic hepatitis B infection, ठीक है। क्रोनिक में जो है वो उसका सरफेस एंटीजन जो है क्लियर हो जाएगा spontaneously at an estimated annual incidence of one percent to two percent in the western countries. तो जैसा कि हमने टेक्स्ट में मेंशन किया कि फुलमिनेंट हेपेटाइटिस और अक्यूट हेपेटिक फेलियर जो है ये इंटरचेंजेबली हम यूज़ करते हैं। इसमें देखिए अक्यूट इन्फेक्शन हुआ, उसने सिक्सटी फाइव परसेंट जो है फिर सब क्लिनिकल डिजीज़ करवा दी, twenty five percent acute hepatitis, five to ten percent chronic hepatitis. Chronic वाले की रिकवरी भी हो सकती है, सिरोसिस भी हो सकती है, या हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा बन सकता है और फिर फाइनली फाइनल आउटकम डेथ या ट्रांसप्लांट होता है। सब क्लिनिकल में रिकवरी भी हो सकती है और जो अक्यूट हेपेटाइटिस है उससे भी रिकवरी हो सकती है या फुलमिनेंट हेपेटाइटिस हो जाएगा। फुलमिनेंट होगा तो डेथ या ट्रांसप्लांट होगा फाइनल आउटकम।
अब हेपेटाइटिस बी वायरस के इन्फेक्शन की वजह से लिवर डिजीज़ जो है ये इनॉर्मस ग्लोबल हेल्थ प्रॉब्लम है। One third of the world population तकरीबन टू बिलियन इंडिविजुअल्स इन्फेक्टेड हैं हेपेटाइटिस बी वायरस से। फोर हंड्रेड मिलियन इंडिविजुअल्स को क्रॉनिक इन्फेक्शन है। सेवेंटी फाइव परसेंट जो क्रॉनिक कैरियर्स हैं जो एशिया में रहते हैं और वेस्टर्न पैसिफिक रिम में। Global prevalence chronic hepatitis B की इन्फेक्शन की वेरी करेगी greater than eight percent in the part of Africa to less than two percent in the western Europe, North America and Australia. अब इसका जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन होता है ये वेरी करेगा जियोग्राफिक लोकेल के हिसाब से। हाई जो प्रिवेलेंस है, हाई प्रिवेलेंस वाले जो रीजन है पूरी दुनिया में, वहाँ पेरीनेटल ट्रांसमिशन यानी चाइल्ड बर्थ के दौरान नाइन्टी परसेंट केसेस में होता है। इंटरमीडिएट प्रिवेलेंस वाले एरियाज़ में हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन होगी, स्पेशली बच्चों से, ठीक है, अर्ली चाइल्डहुड में या हॉरिजॉन्टली होगी और ये ज़्यादा डोमिनेट करेगी। अब बच्चों में जो ये स्प्रेड हो रहा है ये ज़्यादातर स्किन या फिर म्यूकस मेम्ब्रेन में जो माइनर ब्रेक हो जाते हैं उसकी वजह से स्प्रेड होगा। उसके बाद अगर उनका कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट हो गया किसी इन्फेक्टेड इंडिविजुअल के साथ, ठीक है, उस ब्रेक में स्किन या म्यूकस मेम्ब्रेन के। लो प्रिवेलेंस वाले जो एरियाज़ होते हैं वहाँ पे unprotected sex and intravenous drug abuse यानी sharing of the needles and syringes, ये चीफ मोड ऑफ स्प्रेड होते हैं। ट्रांसफ्यूजन रिलेटेड स्प्रेड भी जो है अब कम हो गया है because of the screening of the donated blood for the hepatitis B surface antigen and by the cessation of the practice of paying blood donors. Vaccination जो है इसने इंड्यूस करवा दी है प्रोटेक्टिव एंटीबॉडी रिस्पॉन्सेज तकरीबन 95 परसेंट इन्फेंट्स में और चिल्ड्रन में और अडोलसेंट में। यूनिवर्सल वैक्सीनेशन ने सक्सेस दिखाई है ताइवान और गैम्बिया में, लेकिन अभी तक पूरी वर्ल्ड वाइड जो है अभी अडॉप्ट नहीं हुआ। हेपेटाइटिस बी वायरस जो है इसका प्रोलॉन्ग्ड इंक्यूबेशन पीरियड होता है दो से छब्बीस हफ्तों जितना। तो unlike the hepatitis A virus, ये जो बी वायरस है ये ब्लड में ही रहता है active episode of acute and chronic hepatitis के दौरान ब्लड में ही रहेगा। तो तकरीबन जो सेवेंटी परसेंट एडल्ट्स होते हैं जिनको तकरीबन जो सेवेंटी परसेंट एडल्ट्स हैं जिनको न्यूली एक्वायर्ड हुआ है हेपेटाइटिस बी वायरस, उनको सिर्फ माइल्ड या फिर बिल्कुल भी सिम्टम्स नहीं होंगे, ना ही वो जॉन्डिस डेवलप करेंगे, ठीक है, सेवेंटी परसेंट में ऐसा होता है। बाकी जो थर्टी परसेंट केसेस हैं उनको नॉन स्पेसिफिक कॉन्स्टिट्यूशनल सिम्टम्स होते हैं जैसे anorexia, fever, jaundice, right upper quadrant pain. तो मोस्ट ऑफ केसेस हैं उनमें इन्फेक्शन सेल्फ लिमिटेड ही होता है और ख़ुद ही रिजॉल्व कर जाएगा बिना किसी ट्रीटमेंट के, लेकिन क्रॉनिक डिजीज़ डेवलप कर सकती है दस percent of the infected individuals के अंदर। अब फुलमिनेंट हेपेटाइटिस रेयर होती है जो तकरीबन ज़ीरो पॉइंट वन से ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट जो है इंडिविजुअल्स को आगे जाके अक्यूट इन्फेक्शन के बाद फुलमिनेंट हेपेटाइटिस हो सकता है। Hepatitis B virus Hepadnaviridae family का मेंबर है जो कि एक डीएनए वायरस है। बाकी हमने देखे सारे आरएनए स्पीशीज़ थी, ये डीएनए वायरस है जो हेपेटाइटिस करवाएगा मल्टीपल एनिमल स्पीशीज़ में। अब इसका जो जिनोम होता है ये पार्शियली डबल स्ट्रैंडेड होता है, thirty two hundred nucleotide circular DNA होता है, इसमें फोर ओपन रीडिंग फ्रेम्स होते हैं जो कि हर एक इनकोड करता है फॉलोइंग प्रोटीन्स को। सबसे पहली है न्यूक्लियो कैप्सिड कोर प्रोटीन।
अब hepatitis B core antigen, hepatitis B core antigen जो है और longer polypeptide, longer polypeptide with a pre core and core region, जिसको हम डिजाइनेट करते हैं हेपेटाइटिस बी ई एंटीजन, ठीक है। ठीक है, तो न्यूक्लियोकैप्सिड कोर प्रोटीन में दो आ गए, याद रखिएगा, एक तो हेपेटाइटिस बी कोर एंटीजन है, दूसरा इसमें हेपेटाइटिस बी ई एंटीजन है, जिसमें प्री कोर और कोर दो रीजन्स होते हैं। अब ये जो प्री कोर रीजन है ये डायरेक्ट करता है secretion hepatitis B E antigen की, ठीक है, इसकी सिक्रीशन करवाएगा इस पॉलीपेप्टाइड की ब्लड के अंदर। जबकि हमने ये जो हेपेटाइटिस बी कोर एंटीजन की बात की, ये हेपेटोसाइट्स के अंदर ही रहेगा जहाँ पे ये विरियॉन्स की असेंबली में पार्टिसिपेट करेगा। ये बातें आपने याद रखनी है। दूसरी जो प्रोटीन ये इनकोड करते हैं थर्टी टू हंड्रेड न्यूक्लियोटाइड, वो है इन्वेलप ग्लाइकोप्रोटीन्स, ठीक है, हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन। यहाँ पे हमने कोर एंटीजन डिस्कस किया, अब है सरफेस एंटीजन जिनको इन्वेलप ग्लाइकोप्रोटीन भी कह रहे हैं। तो जो हमारे इन्फेक्टेड हेपेटोसाइट्स हैं ये सिंथेसाइज भी करेंगे और सिक्रीट करेंगे बहुत massive quantities non infective envelope glycoproteins की, mainly small hepatitis B surface antigens जिनको हम कह रहे हैं। इसके अलावा पॉलीमरेज यानी पोल, पोल भी जो है इसमें प्रोटीन है जो कि इनकोड होगा। Pol with both DNA polymerase activity and reverse transcriptase activity, दोनों इसमें एक्टिविटीज़ होंगी। ये इनेबल करता है जीनोमिक रेप्लिकेशन को to occur through a unique DNA to RNA, RNA to DNA cycle, ठीक है, via an intermediate RNA template भी बनता है बीच में। अब ये जो अनयूजुअल पॉलीमरेज है इस तरह का जो ये करवा रहा है, ये टारगेट होता है ड्रग्स का जो कि हम वायरल हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए देते हैं, ठीक है, इस पॉलीमरेज के अगेंस्ट। इसके अलावा हेपेटाइटिस बी एक्स प्रोटीन जो कि रिक्वायर होती है वायरस की रेप्लिकेशन के लिए, और ये ट्रांसक्रिप्शनल ट्रांस एक्टिवेटर की तरह एक्ट कर सकता है फॉर अ वायरल जीन और wide variety of host agents के लिए भी, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शनल ट्रांस एक्टिवेटर की तरह। तो ये भी pathogenesis of hepatitis B virus associated liver cancer में इन्वॉल्व होता है हेपेटाइटिस बी एक्स प्रोटीन। ये सारी प्रोटीन्स हैं। उसके बाद है कि जो कोर्स होता है डिजीज़ का, ये फॉलो होता है clinically by monitoring the certain serum markers, ठीक है। सीरम मार्कर्स को हम मॉनिटर करेंगे जो यहाँ पे शोन है सिक्सटीन पॉइंट टेन में, इसमें टेम्पोरल चेंजेस गिवन है सीरोलॉजिक मार्कर्स के for the hepatitis B viral infection. इस ए फिगर में दिखाया गया अक्यूट इन्फेक्शन हो गया विथ रेजोल्यूशन, जबकि यहाँ बी फिगर में जो है प्रोग्रेशन हो गई है टू the chronic infection. अब इसमें देखें कि नोट करें कुछ जो केसेस होते हैं chronic hepatitis B virus infection के, उसमें हमें सीरम ट्रांसअमाइनेज जो है वो नॉर्मल भी हो सकते हैं। अब इसमें दिखाया गया है कि हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन जो होता है ये अपीयर होता है before the onset of the symptom, ठीक है, सिम्टम अपीयर होने से पहले ये सरफेस एंटीजन अपीयर होगा।
ठीक है, सरफेस एंटीजन आपने अच्छी तरह से याद रखना है कि ऑनसेट ऑफ the symptom से पहले ये अपीयर होंगे, फिर सिम्टमेटिक डिजीज़ के दौरान सरफेस एंटीजन पीक करेंगे और फिर यूजुअली डिक्लाइन कर जाएंगे अनडिटेक्टेबल लेवल तक तकरीबन ट्वेल्व हफ्ते के अंदर। ठीक है, दो ये जो है ओकेजनली परसिस्ट भी कर सकता है as long as twenty four weeks तक भी परसिस्ट कर सकता है। उसके बाद अगर हम देखें anti H B S antibody, यानी इस हेपेटाइटिस बी जो सरफेस एंटीजन है इसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज़ बनी है, सॉरी एंटी जो हेपेटाइटिस बी एंटी एंटीबॉडीज़ होती हैं ये अक्यूट डिजीज़ के बाद अपीयर होंगी। यहाँ पे हमारे पास शोन है, ठीक है, अक्यूट डिजीज़ के बाद, और ज़्यादातर ये यूजुअली डिटेक्ट नहीं होती हैं जब तक कि few weeks to several month तक after the hepatitis B surface antigen disappear नहीं हो जाता, तब तक ये एंटीबॉडीज़ हमें नहीं अपीयर होंगी। अब ये एंटी हेपेटाइटिस बी एंटीबॉडीज़ जो है ये पूरी ज़िंदगी परसिस्ट कर सकती हैं और प्रोटेक्शन दे रही होंगी, जो कि रेशनल होता है फॉर the current vaccine जिनमें यही हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन होता है। ठीक है, तभी हम उसके एंटीजन के अगेंस्ट जो है एंटीबॉडीज़ बनाते हैं। इसके अलावा हेपेटाइटिस बी इन्वेलप एंटीजन और हेपेटाइटिस बी वायरस डीएनए, ठीक है, ये इन्वेलप एंटीजन और डीएनए जो है ये सीरम में soon after the hepatitis B surface antigen के बाद ही अपीयर होंगे और ये सिग्निफाई करते हैं कि ऑन गोइंग वायरल की रेप्लिकेशन हो रही है, इससे ये डिनोट होता है। ये सारे पॉइंट्स है ना बीसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इनकी जो परसिस्टेंस है इन्वेलप एंटीजन की और इसके वायरस के डीएनए की, इनकी परसिस्टेंस इंडिकेटर होती है of the progression of chronic chronic hepatitis, यानी इनकी प्रोग्रेशन हो गई डिजीज़ की क्रोनिक के अंदर, इससे ये पता चलता है। अब इनकी अपीयरेंस जो है anti H B E antibodies की, यानी इस इन्वेलप एंटीजन के अगेंस्ट अगर anti H B envelope antibodies बन जाए तो ये इम्प्लाई करता है कि अक्यूट इन्फेक्शन जो है वो पीक कर गया है और अब ख़त्म होने वाला है। उसके बाद लास्ट होती है आईजीएम और एंटी हेपेटाइटिस बी कोर, ठीक है, कोर के अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज़ बनी है तो ये डिटेक्टेबल होंगी सीरम में तकरीबन shortly before the onset of symptom, concurrent with the onset of elevated serum amino transferase level, साथ में वो भी बढ़ जाएंगे। तो ये इंडिकेटिव है कि हेपेटोसाइट डिस्ट्रक्शन हो रही है। तो मंथ्स तक के पीरियड के बाद जो है ये I G M anti H B C antibody जो है ये फिर रिप्लेस हो जाएगी I G G anti H B C के साथ, anti hepatitis B core antigen core antibody, ठीक है, उसके साथ। तो जैसा कि एंटी एच ए वी में हमने ऊपर पढ़ा हेपेटाइटिस ए वायरस एंटीबॉडीज़ वाले केस में कि उसमें कोई भी डायरेक्ट असर नहीं होता आई जी जी और एंटी एच बी सी का, तो इसकी भी हम प्रेजेंस जो है इन्फर करते हैं from the decline in the I G M anti H B C in the face of rising total anti H B C. ठीक है, एम अगर कम हो गई है तो उसको मेजर करेंगे, उससे उससे पता चलेगा आई जी जी कितनी बनी है और बनी है या नहीं बनी। उसके बाद कह रहा है कि ओकेजनली जो म्यूटेंट स्ट्रेन होते हैं हेपेटाइटिस बी वायरस के, ये इमर्ज करेंगे जो कि hepatitis B envelope antigen produce नहीं करेंगे, ठीक है, लेकिन इनकी रेप्लिकेशन जो है वो कॉम्पिटेंट होती है और वो एक्सप्रेस करेगी हेपेटाइटिस बी कोर एंटीजन। अब इस तरह के जो पेशेंट होते हैं जिनमें इन्वेलप एंटीजन या तो लो है या तो अनडिटेक्टेबल है, डिस्पाइट केस में हमें सीरम में हेपेटाइटिस बी वायरस डीएनए मिल रहा है।
ठीक है, इन्वेलप एंटीजन लो रहेगा या बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन सीरम में बी वायरस का डीएनए होगा। अब सेकंड जो ओमिनस डेवलपमेंट है वो है appearance hepatitis B virus mutant की वैक्सीनेटेड इंडिविजुअल्स के अंदर, जो कि रेप्लिकेट करेगा in the presence of normally protective anti H B S antibodies. Host का जो इम्यून रिस्पॉन्स होता है ये मेन डिटर्मिनेंट होता है आउटकम ऑफ द इन्फेक्शन का। इनेट इम्यून मैकेनिज्म जो है ये होस्ट को प्रिवेंट कर रहा होता है, प्रोटेक्ट कर रहा होता है उसको इनिशियल फेज ऑफ इन्फेक्शन से, ठीक है, इनेट इम्यूनिटी। और strong response by the virus specific जो हमारे सी डी फोर और C D eight interferon gamma producing cells, ये सारे एसोसिएटेड होंगे with the resolution of the acute infection, ठीक है, उसको रिजॉल्व करवा देंगे। हेपेटाइटिस बी वायरस जनरली जो है डायरेक्टली हेपेटोटॉक्सिक नहीं है और मोस्ट ऑफ द हेपेटोसाइट की इंजरी जो है ये C D eight cytotoxic T cell के अटैक की वजह से होती है, जो आके हमारे इन्फेक्टेड सेल्स को आके यही हमारे ही सेल्स अटैक कर देते हैं। अब पेशेंट जो है वो पेशेंट की age at the time of infection best predictor होता है क्रोनिसिटी का। इन जनरल जो यंगर एज होती है ये टाइम होती है हेपेटाइटिस बी वायरस इन्फेक्शन की, मतलब जितनी ज़्यादा यंगर एज होगी at the time of infection उतना ज़्यादा हाई चांस होगा क्रोनिक इन्फेक्शन का। तो जो ट्रीटमेंट है क्रोनिक हेपेटाइटिस बी का वो होता है हम वायरल पॉलीमरेज इनहिबिटर्स देंगे और इंटरफेरॉन देंगे जो कि डिजीज़ की प्रोग्रेशन को स्लो कर देंगे, लिवर के डैमेज को भी कम करेंगे और सिरोसिस प्रिवेंट करेंगे या लिवर कैंसर को भी प्रिवेंट कर सकते हैं, लेकिन इन्फेक्शन को एलिमिनेट नहीं करेंगे। तो एज ए रिजल्ट जो ट्रीटमेंट है इस कभी कभार फेल भी कर जाता है क्योंकि वायरसेस इमर्ज भी कर जाएंगे बियरिंग द म्यूटेशंस, जो कि आगे जाके ड्रग रेजिस्टेंस करवाएंगे, ठीक है। इस तरह के वायरसेस भी म्यूटेंट म्यूटेंट अराइज कर सकते हैं। ये हो गया कंप्लीट यहाँ पे हेपेटाइटिस बी वायरस। नेक्स्ट है hepatitis C virus, H C V most important है। ये भी मेजर कॉज है लिवर डिजीज़ का जो कि अप्रोक्सीमेटली 170 मिलियन इंडिविजुअल्स को पूरी दुनिया में अफेक्ट करता है। 4.1 मिलियन अमेरिकन अप्रोक्सीमेटली जो है 1.6% जो पॉपुलेशन है ये इनमें क्रोनिक एच सी वी का इन्फेक्शन है। तो नोटेबली इसमें डिक्रीज़ आ जाता है एनुअल इंसिडेंस ऑफ इन्फेक्शन का from mid nineteen eighties peak of over two lakh thirty thousand new infections per year to thirty thousand new infections per year currently, due primarily to a reduction in the transfusion associated cases as a result of effective screening procedures. ठीक है, अब इफेक्टिव स्क्रीनिंग प्रोसीजर आ गए, इसकी वजह से अब ये कम हो गया है। तो अनटिल रिसेंटली जो नंबर ऑफ पेशेंट है विद द क्रोनिक इन्फेक्शन वो अपीयर हुआ है likely to continue to increase, बढ़ता गया है। लेकिन अब जो न्यू थेरेपीज़ आ गई हैं जो अभी हम आगे डिटेल में देखेंगे, उन्होंने चेंज कर दिया है आउटलुक फॉर बेटर। अब according to the data from the Centers of Disease Control and Prevention C D C, जो मोस्ट कॉमन रिस्क फैक्टर होता है हेपेटाइटिस सी वायरस इन्फेक्शन का वो फॉलोइंग है। अगर पेशेंट आईवी ड्रग अब्यूज़ है, अब्यूज़र है, multiple sex partners, having had surgery within the last six month, needle stick injury हुई हो, multiple contact with the H C V infected individual, या फिर एम्प्लॉयमेंट हो गई हो किसी मेडिकल या डेंटल फील्ड में। तो ये सारे इसमें डिफरेंट जो है इन्फेक्शन के रिस्क फैक्टर्स हैं। अब करंटली जो ट्रांसमिशन होती है हेपेटाइटिस सी वायरस की ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन के थ्रू होगी और क्लोज टू ज़ीरो यूएस में मतलब ये क्लोज टू ज़ीरो आ गई है transmission through the blood transfusion के थ्रू मतलब स्प्रेड इसका। अब जो रिस्क है for acquiring the hepatitis C virus by the needle stick ये अभी सिक्स टाइम्स ज़्यादा हायर है बनस्बत एच I we के। अब बच्चों में चिल्ड्रंस में जो है मेजर रूट ऑफ इन्फेक्शन वो वर्टिकल पेरीनेटल ट्रांसमिशन होती है मदर से, अगर मदर इन्फेक्टेड है। कुछ जो पेशेंट होते हैं उनको मल्टीपल रिस्क फैक्टर भी होते हैं, लेकिन one third of the patient जो हैं इंडिविजुअल्स उनमें कोई भी रिस्क फैक्टर आइडेंटिफाइबल नहीं भी होता, तो ये एक इंड्योरिंग मिस्ट्री है। अब हेपेटाइटिस सी वायरस जो है 1989 में डिस्कवर हुआ, ये असल में फ्लेविविरिडाई फैमिली का मेंबर है। एच I we के केस की तरह बिल्कुल जो वायरल रेप्लिकेशन इसमें हम हमने समझनी होगी और इसकी असेंबली जो है उसने फैसिलिटेट कर दिया है development of highly effective anti hepatitis C virus drugs, जो हम आगे देखेंगे, ठीक है। इसकी रेप्लिकेशन और असेंबली से हमें इन ड्रग्स का पता चला है। अब hepatitis C virus small enveloped single stranded RNA virus है, 9600 इसमें base genomic encoding a single polyprotein है जो कि प्रोसेस होता है by several proteases into the ten functional proteins. अब इनमें जो है इन वायरल प्रोटीन्स में एक वायरल प्रोटीएज भी है जो कि हमें चाहिए होता है कंप्लीट वायरस को मतलब चाहिए होता है for complete processing of the polyprotein, जो कि है एन एस फाइव ए, ठीक है। ये प्रोटीन ज़रूरी होती है हेपेटाइटिस सी वायरस की असेंबली के लिए, असेंबल होगा इनटू the mature virions, उसके लिए इसको एन एस फाइव ए चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा दूसरी है वायरल आर एन ए polymerase जो कि बहुत ज़रूरी होती है इसकी रेप्लिकेशन के लिए वायरल जीनोम की। फिगर देखिए 16.11 में यहाँ पे हमारे पास शोन है, पूरा ये लाइफ साइकिल दिखाया गया है हेपेटाइटिस सी, सी का। इसमें देखिए वायरल एंट्री हो रही है, फिर रेप्लिकेशन हो रही है, असेंबली हो रही है और बडिंग हो रही है, ठीक है। यहाँ पे एम्फेसाइज किए गए हैं स्टेप्स जो कि इफेक्टिवली टारगेट होते हैं एंटीवायरल ड्रग्स पे, एंटीवायरल ड्रग्स के साथ। अब क्योंकि इसमें लो फिडेलिटी है H C V R N A polymerase की, तो वायरल जीनोम जो है वो इनहेरेंटली अनस्टेबल होता है, जो राइज देता है न्यू जेनेटिक वेरिएंट्स को एट अ हाई पेस। अब इसने जो है अपीयरेंस करवा दी है six major H C V genotypes की पूरी दुनिया में, और हर एक जो है ज़्यादा उसकी एक या ज़्यादा सब स्पीशीज़ है। इन्फेक्शन जो है मोस्ट इंडिविजुअल्स में वो असल में वायरस की वजह से होता है, सिंगल जीनोटाइप की वजह से। लेकिन अब नए जो जेनेटिक वेरिएंट्स हैं वो भी जनरेट हो रहे हैं in the host as well as as long as the viral replication persist, ठीक है। तो होस्ट में भी नए वेरिएंट्स जनरेट हो रहे हैं, तो उसके नतीजे में हर एक जो पेशेंट है वो यूजुअली इन्फेक्ट हुआ होता है पॉपुलेशन ऑफ डाइवर्जेंट लेकिन closely related H C V variants के साथ, जिनको हम क्वासी स्पीशीज़ कहते हैं, ठीक है। वेरिएंट जो है वो क्लोजली रिलेटेड ही होता है, एच सी वी वेरिएंट ही होता है, लेकिन बस पॉपुलेशन जो है वो उसमें डाइवर्जेंट होती है, तो हम उसको क्वासी स्पीशीज़ कह रहे हैं। अब याद रखिएगा कि incubation period H C V hepatitis का रेंज करता है चार से छब्बीस हफ्ते तक, और इसमें मीन होता है नाइन वीक्स, ठीक है। और 85 परसेंट जो इंडिविजुअल्स हैं उनको अक्यूट इन्फेक्शन एसिम्टोमेटिक होता है और उसके बाद वो अनरिकोगनाइज रहता है। एच सी वी का आर एन ए जो है ये डिटेक्टेबल होता है ब्लड में for one to three weeks, coincident with the elevations in the serum transaminases. साथ में यानी सीरम ट्रांसअमाइनेजेस भी एलिवेटेड होंगे, जो इस फिगर में हमारे पास शोन है सिक्सटीन पॉइंट ट्वेल्व में।
यहाँ देखिए टेम्पोरल चेंजेस दिखाए गए हैं serologic marker in the hepatitis C infection. यहाँ पे ये अक्यूट इन्फेक्शन दिखाया गया है रेजोल्यूशन के साथ और ये प्रोग्रेशन हो गई है क्रोनिक इन्फेक्शन के अंदर। सिम्टमेटिक अक्यूट एचसीवी इन्फेक्शन में एंटी एचसीवी एंटीबॉडीज़ जो है वो सिर्फ 50 टू 70 परसेंट पेशेंट्स में जो है डिटेक्ट होंगी। बाकी जो पेशेंट्स हैं उनमें एंटी एचसीवी एंटीबॉडीज़ तीन से छः हफ्तों के बाद जो है वो डिटेक्ट होंगी। क्लिनिकल जो कोर्स है अक्यूट एचसीवी हेपेटाइटिस का वो माइल्ड होता है बनस्बत हेपेटाइटिस बी के, ठीक है, माइल्डर होगा सी का। अब ये नहीं पता कि क्यों सिर्फ small minority of the individuals जो है वो कैपेबल हैं of clearing the HCV infection. Persistent infection की बात करें और क्रोनिक हेपेटाइटिस, तो ये परसिस्टेंट इन्फेक्शन भी और क्रोनिक हेपेटाइटिस ये हॉलमार्क होते हैं इस एच सी वी इन्फेक्शन के, despite the generally asymptomatic nature of the acute illness. बेशक अक्यूट इलनेस एसिम्टोमेटिक है, लेकिन ये डिजीज़ जो है एच सी वी का इन्फेक्शन जो है ये परसिस्ट भी करता है और ये क्रोनिक हेपेटाइटिस भी करवाता है। इन कॉन्ट्रास्ट टू बी के साथ अगर हम कंपेयर करें एच पी वी के साथ, तो chronic disease majority of the HCV infected individuals में होती है एटी टू नाइन्टी में, और उनको सिरोसिस हो जाएगी eventually one third of the patients को। अब मैकेनिज्म जो कि क्रोनिसिटी करवा रहा है वो मैकेनिज्म तो अभी तक अंडरस्टूड नहीं है, लेकिन ये क्लियर है कि ये वायरस जो है मल्टीपल स्ट्रैटेजीज यूज़ करता है to evade the host antiviral immunity, उसको ही इवेड कर देगा। इसके साथ साथ इसके इसमें रैपिड जनरेशन होती है जेनेटिक वेरिएंट्स की, जो मैंने आपको बताया क्वासी स्पीशीज़ बनती हैं। तो एच सी वी ना इनकोड करता है प्रोटीन्स को जो इनहिबिट कर देंगी हमारे टोल लाइक रिसेप्टर्स को और इंटरफेरॉन सिग्नलिंग को भी इनहिबिट कर देंगी हेपेटोसाइट्स के अंदर। ये एक्टिविटीज़ जो हैं अदरवाइज़ हेपेटोसाइट्स को रेजिस्ट कर रही होती हैं वायरल इन्फेक्शन से, लेकिन इसने आके उन्हीं को इनहिबिट कर दिया, टोल लाइक रिसेप्टर्स को भी और इंटरफेरॉन सिग्नलिंग को। क्रोनिक जो एच सी वी का इन्फेक्शन होता है उसमें सर्कुलेटिंग जो H C V R N A है ये परसिस्ट करेगा ninety percent of the patient में despite the presence of neutralizing antibodies, फिर भी ये आर एन ए परसिस्ट करेगा, जिस तरह हमने यहाँ पे फिगर में देखा, ठीक है, H C V R N A जो है परसिस्ट कर रहा है H C V R N A. तो हेंस जो टेस्टिंग होती है H C V R N A की वो हम करेंगे ताकि हम कंफर्म करें diagnosis chronic H C V infection को, ठीक है, इसका आर एन ए हम चेक करेंगे क्रोनिसिटी को चेक करने के लिए। अब कैरेक्टरिस्टिक जो है clinical feature chronic H C V infection का वो है कि पेशेंट को एपिसोडिक एलिवेशन होंगी उसके सीरम अमाइनो ट्रांसफरेजेस की, जो कि फिर सेपरेट हुई होंगी पीरियड ऑफ नॉर्मल या नियर नॉर्मल एंजाइम लेवल, बीच में नॉर्मल लेवल भी अगर फिर कभी कभार बढ़ जाएंगे सीरम अमाइनो ट्रांसफरेज, ठीक है, इसका मतलब क्रोनिक डिजीज़ है। तो हाउएवर इवन जो H C V infected patient है जिनको नॉर्मल ट्रांसअमाइनेज है वो भी ज़्यादा हाई रिस्क पे होते हैं for the development of permanent liver damage, और anyone with the detectable serum HCV RNA need the treatment and long term medical follow-up, उसको ज़रूरत होती है long term medical follow-up की और ट्रीटमेंट की। अब फॉर्चुनेटली रिसेंट ईयर्स जो हैं उन उनमें ड्रामेटिक इंप्रूवमेंट आ गई है in the treatment of HCV infection, जो कि स्टेम किया है from the development of drugs, ऐसी ड्रग्स जो कि स्पेसिफिकली जाके वायरल प्रोटीएज को टारगेट करती हैं, आरएनए पॉलीमरेज को, N S five A protein को। अब ये सारे प्रोटीन्स जो हैं वायरस के प्रोडक्शन के लिए इसको चाहिए होते हैं, तो ये ड्रग्स उन्हीं को टारगेट करेंगी।
जिस तरह यहाँ पे हमने इस फिगर में ये सारी ड्रग्स देखी, protease inhibitor, N S five A inhibitor, R N A polymerase inhibitor. अब कॉम्बिनेशन थेरेपी जो है इस तरह की ड्रग्स की, जो कि स्ट्रेटजी है akin to triple drug therapy for the H I V, तो इसने प्रूव किया है रिमार्केबली इफेक्टिव, ठीक है। तो जो गोल होता है करंट ट्रीटमेंट का वो है कि हमें H C V R N A को एरेडिकेट करना होगा, जो कि हम डिफाइन हुआ है कि detectable H C V R N A हमें ब्लड में ना मिले six month after the treatment is stopped and is associated with high probability of cure, ठीक है। इसका क्योर रेट ज़्यादा प्रोबेबल है कि मतलब हमें हमने ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाया और उसके छः महीनों बाद तक जो है हमें डिटेक्टेबल एच सी वी जो है ना मिले। करंटली 95 परसेंट जो एच सी वी इन्फेक्शन है वो क्योरेबल है और ये एक्सपेक्ट हुआ है टू इम्प्रूव फर्दर जैसे जैसे न्यू एंटीवायरल ड्रग्स जो हैं अवेलेबल हो रही हैं। अब जो मेजर डाउन साइड है इस तरह के एडवांसेस की वो है इनकी बहुत ही ज़्यादा हाई कॉस्ट है, महंगी होती हैं और इनमें जो क्यूरेटिव कोर्स होता है ड्रग थेरेपी का वो तकरीबन वन हंड्रेड डॉलर से भी ज़्यादा है, सॉरी वन लाख डॉलर से भी ज़्यादा है, ठीक है। अब ये एस्टिमेट हुआ है कि ट्रीटमेंट जो है एच सी वी इन्फेक्शन का यू एस में अलोन ये जनरेट कर सकता है expense over fifty billion over the next five years, ठीक है। बहुत ही कॉस्ट कॉस्टली जो है इसका ट्रीटमेंट है। दैट्स इट, ये कंप्लीट हुआ hepatitis C virus. Next video से हम हेपेटाइटिस डी वायरस स्टार्ट करेंगे।